हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति पांडे। आज मेरे वीडियो का टॉपिक है ten warning sign of oral cancer मतलब ऐसे मुंह के दस लक्षण जिसको देख के आप जान सकते हैं कि आपको cancer है, या जिस किसी को भी अगर ये प्रॉब्लम है तो आप उसे समझा सकते हैं, उसे आप डॉक्टर के पास ले जा सकते हैं ताकि उसकी ज़िंदगी बच जाए। क्योंकि इंडिया में सबसे ज़्यादा होने वाला मुंह का cancer ही है और बहुत सारे लोग जो हैं वो इससे मर जाते हैं। तो इसी साइंस को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको नंबर वन से लेकर नंबर टेन तक आपको रिकॉल कराने वाली हूँ। नंबर वन है मुंह में अल्सर का होना। अगर मुंह में अल्सर ऐसा होता है जो कि जल्दी ठीक नहीं होता है, पहले तो शुरुआती दिनों में उसमें थोड़े दर्द रहते हैं, लेकिन अचानक उसका दर्द भी धीरे धीरे गायब हो जाता है, तो फिर आपको डेंटिस्ट से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। ये सबसे पहला लक्षण माना जाता है oral cancer का। सेकेंड नंबर है कि अगर आपके दांत और जबड़े के बीच में, मतलब ये वाला अंदर का एरिया होता है वो, या फिर यहाँ इस वाले एरिया में, जीभ और दांत के बीच वाले एरिया में जहाँ पे अक्सर लोग तंबाकू को दबाया करते हैं, उस जगह पे अगर आपको सफ़ेद रंग का या लाल रंग का कोई भी दाग अगर दिखाई देता है तो ये भी oral cancer होने के पहले का लक्षण माना जाता है और इससे भी आगे चल के cancer हो जाता है। थर्ड नंबर पे है कि अगर आपको उसी जगह पे जहाँ पे कि आप तंबाकू को दबाते हैं और उस जगह पे आपके कॉलीफ्लावर के जैसा कुछ रफ सरफेस में सफ़ेद सफ़ेद फफूंद लगा हुआ कुछ भी ऐसा अगर दिखाई देता है तो भी ये cancer का लक्षण माना जाता है और आपको बिल्कुल भी देर नहीं करते हुए डॉक्टर से तुरंत आपको मिलने की ज़रूरत होती है। अगर आपके मुंह में किसी भी एरिया में, चाहे वो जीभ हो या गाल का पार्ट हो या लिप का पार्ट हो, कोई भी ऐसा एरिया जहाँ पे गांठ की तरह कुछ बना हुआ है और आप जैसे ही उसको टच करते हैं अगर वहाँ से तुरंत ब्लीडिंग होने लगती है तो इसे भी cancer का लक्षण माना जाता है। बहुत सारे लोग जिनको कि गुटखा, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट या फिर बीटल नट, एरिका नट्स जो कि पान में लगा करके खाया जाता है, ऐसा जो लोग जो खाते हैं बहुत ज़्यादा, तो उनको मुंह कम खुलने वाली प्रॉब्लम होने लगती है, जिसको कि हम लोग ओ एस एम एफ या ओरल सब म्यूकस फाइब्रोसिस कहते हैं। ये cancer नहीं है, ये cancer के जस्ट पहले का लक्षण होता है, लेकिन अगर आप इस पर ध्यान नहीं देते हैं तो फिर ये ओ एस एम एफ जो है वो cancer के कंडीशन में परिवर्तित हो जाता है। तो अगर आपका मुंह का खुलना भी अगर कम हो रहा है तो आप अपने नियर किसी भी डेंटिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं और इसका treatment करा सकते हैं। यदि आपका कोई भी दांत बहुत जल्दी जल्दी हिलने लगता है, एक दांत आपका हिला, आपने उसे रिमूव करवा दिया, नेक्स्ट आपका फिर से दांत हिलने लग रहा है, इसी तरीके से आपके दांत पे बहुत ज़्यादा हिलने की अगर प्रवृत्ति देखी जाती है और आपने सारे दांतों को निकलवा करके आप डेंचर वियर भी कर चुके हैं, तो भी आपको ज़रूरत है डेंटिस्ट कंसल्ट की। और अगर आप डेंचर वियरर हैं, अगर आप डेंचर पहनते हैं और आपका डेंचर का साइज़ अगर अच्छे से फिट नहीं हो रहा है तो भी आपको ज़रूरत है अपने डेंटिस्ट से कंसल्ट करने की, क्योंकि अगर आप डेंचर अच्छे से फिटिंग डेंचर नहीं पहनते हैं तो उसके नीचे जो रीज वाला एरिया होता है वहाँ पे अल्सर होने लगते हैं, जख्म बनने लगते हैं, जिसकी वजह से ये cancer में भी परिवर्तित हो सकता है। तो अगर आपका डेंचर अच्छे से फिट नहीं हो रहा है तो उसकी फिटिंग पे आप ध्यान दीजिए, आप एक नया डेंचर फिर से बनवा सकते हैं, आप अपने डेंटिस्ट से मिल सकते हैं। अगर आपके कान में अचानक से दर्द होने लगता है, बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द आपके cancer का लक्षण माना जाता है। आपको तुरंत ही किसी भी cancer वाले डॉक्टर से, cancer स्पेशलिस्ट से आपको मिलना चाहिए और अपनी पूरी डायग्नोसिस अच्छे से करानी चाहिए। अगर आपको खाना चबाने में तकलीफ़ होती है या फिर खाना अगर आप निगलते हैं तो आपको डिफ़िकल्टी फील होती है, तो भी आपके नेक एरिया में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम स्टार्ट हो रहा है। आपको ज़रूरत है अपना प्रॉपर डायग्नोसिस कराने की। ये भी एक cancer का लक्षण माना जाता है। टंग में ऐसा देखा जाता है कि कोई भी नुकीले अगर दांत होते हैं, शार्प दांत होते हैं, तो टंग को चोट लगता है और वहाँ पे एक छोटा सा अल्सर से शुरू होता है और फिर वो धीरे-धीरे स्प्रेड करके पूरे टंग को प्रभावित करने लगता है। तो जब टंग में बहुत ज़्यादा कंडीशन में प्रभावित होने लगता है cancer के जख्म से, तो टंग का मूवमेंट रुक जाता है। तो अगर ऐसा कुछ है तो इसको भी हम लोग cancer का एक कंडीशन को मानते हैं। अगर इस टाइप का कोई भी अगर दांत शार्प होता है तो उसे आपको ब्लेंड करवा लेना है और अगर ये कुछ कंडीशन ऐसा देखने को मिलता है तो आपको ज़रूरत है अच्छे से प्रॉपर डायग्नोसिस की। आप अपने डेंटिस्ट के पास जाइए, अपना जांच अच्छे से करवाइए। ये वाला जो पार्ट होता है, जो गर्दन का पार्ट है, अगर इस पार्ट में बिना किसी वजह का अगर कोई लंप जैसा या गांठ जैसा ऐसा फूला हुआ अगर कुछ दिख रहा है तो भी ये cancer का एक लक्षण माना जाता है। आपको ज़रूरत है अपना प्रॉपर चेकअप कराने की। तो मेरा ये जो क्विक वार्निंग साइन बताने के पीछे मकसद सिर्फ इतना था कि अगर आप अपने या अपने आसपास किसी में भी ऐसे कोई भी लक्षण अगर आप देखते हैं तो जागरूकता के उद्देश्य से ही आप इसे ये बताएं कि आपको ऐसी प्रॉब्लम हो रही है। इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करेंगे, लोगों में अवेयरनेस उतनी ही ज़्यादा बढ़ेगी। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं कल फिर एक नेक्स्ट नए वीडियो में ऐसे इन्फॉर्मेशन लेकर के। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपने आसपास के लोगों का भी ध्यान रखिएगा। Take care, bye bye guys.